अगर आप इस वक्त अपने लिए एक फोन ढून रहे हैं जो के साइज में कॉम्पक्ट हो लेकिन उसके स्पेक्स टॉप अफ दे लाइन हो तो ये विडियो आपके लिए है असलावन कोम और रिव्यू स्पीके में खुशामदीद मेरा नामीर है और दोस्तों शाउमी का लेटिस फ्लैक्शिप फोन पाकिस्तान में लाँच हो चुका है ये है शाउमी 14 जिसका एक ही वेरियंट है 12GB RAM, 512GB स्टोरज के साथ और इसकी रिटेल प्राइस है 3,40,000 तो अब्यूसली बहुती भारी भरकम किसम का प्राइस दाए गया है लेकिन इसकी स्पेकशीट भी बहुती भारी भरकम है फ्लैक्शिप लेवल डिस्पले, एंड्रोइट स्पेस का सबसे तगड़ा प्रोसेसर बहुती जबरदस कैमरा, लाइका की कलाबरेशन के साथ साथ में अल्ट्रो फास्ट चारजिंग और ये सारी चीजें ये फोन एक बहुती कॉम्पक्ट बॉड़ी के अंदर फिट करता है तो अब चलते हैं हमारी अन्बॉक्सिंग की तरफ और इस फोन को जरा करीब से चेक आउट करते हैं तो शाउमी 14 इस वाइट कलर के बॉक्स में आता है और लिट खोलते ही हमेशा की तरह सबसे उपर एक फोल्डर है जिसमें ये सिम एजेक्टर टूल है फिर कुछ यूजर मैनियूल्स है और एक सॉफ्ट मैक फिनिश में फ्लेक्सिवल प्लास्टिक केस है आगे बड़ें तो ये रहा हमारा शाउमी 14 का डिवाइस जोके आज हमारे पास इस वाइट कलर में आया है और पर सबसे एंड में है ये 90 वाट्स की अल्ट्रा फास्ट चारजिंग पावर ब्रिक और एक टाइप-C केबल अब दोस्तों डिजाइन के हवाले से इस फोन की जो सबसे पहली चीज़ आप नोटिस करते हैं वो ये है के इट फील्स लाइक अ प्रीमियम फ्लैक्शिफ फोन इसकी बाड़ी ग्लास और मेटल की बनी हुई है आगे गुरिला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन है फ्रेम अलुमिनियम की है और फिर बैक पे भी ग्लास है वैसे मेरे ख्याल में इस प्राइस पॉइंट पे यहां बैक भी ग्लास विक्टस की होनी चाहिए थी लेकिन इस शाओमी 14 में हमें IP68 डस्ट और रेसिस्टन्स भी मिलती है विच इस वाट बिग बॉइस अलसो आफर अब जासे के आपको इंट्रो में बताया था यह एक compact phone है तो यहां आप इसका comparison देख सकते हैं Redmi Note 13 और 13 Pro के साथ जो के दोनों बड़े phones की categories में आते हैं और इन phones के comparison में इस Xiaomi 14 की size थोड़ी ज्यादा pocket friendly भी है and it's better for one-handed usage phone की back पे यह high gloss finish दी गई है and I must say के इस white color में तो यह phone बहुत ही खुबसूरत लग रहा है I mean this phone feels really good in the hand back पे यह chunky सा camera module दिया गया है जो के इसकी back से थोड़ा उठा हुआ भी है मतलब यहां definitely एक camera bump है फिर यहां back की edges को curve रखा गया है जबके frame पूरी तरह से flat है अगर phone के physical dimensions की बात करें तो यह phone compact होने के बावजूद भी ultra slim नहीं है इसकी thickness 8.3 mm है so this is a chunky boy और वजन भी इतने छोटे से phone के लिए ठीक ठाक है at 193 grams अब design के हवाले से तो मुझे यह phone बहुत ही अच्छा लगा है it looks really beautiful materials बड़ी premium इस्तमाल किये गए है हातों में भी यह बड़ा अच्छा मैसूस होता है बस यह back पे मैं Gorilla Glass Victus को थोड़ा miss कर रहा हूँ लेकिन इस white color में इसके look से तो मुझे love ही हो गया है अब आ जाते हैं display पे और इसके display की spec sheet तो बहुत ही लंबी है इस display में इतने सारे features दिये गए है कि मुझे literally एक short list बनानी पड़ी कि मुझे कौन से features पे इस वीडियो में बात करनी चाहिए तो मैं आपको सारे main main features बता देता हूँ आप इसकी spec sheet जाके खुद website पे चेक कर सकने है तो 6.36 inches का compact सा AMOLED display है जिसमें Xiaomi का custom C8 OLED panel लगा हुआ है यह resolution 1.5K है bezels बहुत ही पतले है although यह top level flagship phones जितने पतले नहीं है पर still thin enough फिर यह एक 12-bit panel है यानि कि यह 68 billion colors दिखाता है but wait till you hear about how bright it gets यहाँ peak brightness है 3000 nits डिस्पले का refresh rate 120 Hz है और यह एक LTPO panel है तो यह 1 Hz से 120 Hz के भी scale करता है depending on usage और ऐसे LTPO panels हम लोग normally बिलकुल top of the line flagship phones में देखते हैं यह normally हमें बहुती premium phones में मिलते हैं और battery life के लिए बहुती अच्छ होते हैं क्योंकि जब display पे कोई movement नहीं हो रही होती तो phone 1 Hz तक refresh rate को गिरा कर battery और processor power save कर सकता है फिर इस phone में एक under display optical fingerprint sensor वी दिया गया है HDR 10 Plus का support है और यह display बहुती accurate color calibration के साथ आता है तक आप इस phone के cameras का सही फायदा उठा सकें I mean इसके cameras को Leica के साथ collaboration में बनाया गया है and the last time we saw something like this was in the Xiaomi 13T उसके cameras को भी Leica के साथ बनाया गया था और उसकी performance बहुत ही जबरदस थी तो I'm very interested to see के इस Xiaomi 14 की performance कैसी निकल के आती है तो यहाँ आप ज़रा cameras check out कर लेते है Xiaomi 14 में 50MP का triple camera setup है जहां तीनों cameras ही 50MP के हैं तो 50MP का main camera with optical image stabilization इस main camera पे Xiaomi ने Leica Samilux lens लगाया है which has a nice wide aperture of f1.6 जिससे यह lens ज्यादा background blur भी देगा और ज्यादा light भी लेगा फिर 50MP का ही telephoto camera है also with optical stabilization और यह वाला 3.2x optical zoom देता है और तीसरा है यह 50MP का ultra wide camera Xiaomi 13T की तरह यहां भी camera में हमें दो color profiles का option मिलता है Leica Vibrant जिसके colors थोड़े पंची है और Leica Authentic जो के थोड़े true to life colors दिखाता है अब एक unboxing video में मैं cameras पर बहुत in-depth बात तो नहीं कर सकता लेकिन आप से कुछ camera samples जरूर शेयर करूँगा इस camera की दो चीज़ें बहुत ही important है एक है इसके main camera में लगा sensor जो के Xiaomi का light fusion 900 sensor है और यह sensor 13.5 EV dynamic range देता है यह number जितना ज्यादा हो camera उतनी ही ज्यादा bright or dark areas at the same time दिखा सकता है और 13.5 EV इस वक्त के high-end mirrorless cameras देते हैं फिर इस sensor को दूसरा फाइदा है इसकी native color depth जो के 14 bits है यानि कि यह sensor 4 trillion colors देख सकता है obviously आपकी final image में तो इतने colors नहीं होंगे वो maximum 10 bit तक जाएगी लेकिन कहने का मक्सद है कि यह sensor बहुत ही capable है और जब इन तीनों cameras के बीच switch किया जाता है तो तीनों cameras के colors की matching और balancing भी मुझे बहुत ही पसंद आई है यह चीज हम normally premium और flagship phones में ही देखते हैं और यहां तो Leica के साथ भी collaboration है back camera की maximum video resolution 8K at 24 fps है और यह camera 4K 60 fps पे HDR 10+, Dolby Vision HDR और even 10 bit log video support करता है जिससे professional videographers खास तोर पर appreciate करेंगे आज़ें आगे वाली तरफ तो यहां 32 megapixel का selfie shooter है और यहां भी हम Leica की collaboration के फाइदे देखते हैं nice colors, अच्छी dynamic range और 32 megapixel के resolution की वज़ा से अच्छी details और front camera maximum 4K at 60 fps की video recording support करता है तो I think overall इस phone के cameras बहुत ही spec'd out है everyday users को तो काफी पसंद आएंगे मेरे तो ख्याल में even photographers, videographers और content creators इन्हें appreciate करेंगे अब आज़ा audio experience पे तो Xiaomi 14 के अंदर एक dual speaker setup है एक speaker यह नीचे है जबके दूसरा earpiece के अंदर दिया गया है और flagship phones के लिए तो अब dual speakers जाहर सी बात है लेकिन इन speakers का volume भी ठीक ठाक loud है और यहां मुझे treble और bass दोनू काफी अच्छे लगे so the audio sounds pretty rich और दोस्तों अब बात करेंगे Xiaomi 14 के chipset और internals पे तो best of the best Snapdragon 8 Gen 3 यह एक 4 nanometer का 5G chipset है जो के इस वक्त के top of the line flagship Android phones में होता है साथ में Arduino 750 GPU है 12 GB RAM के साथ 512 GB UFS 4.0 storage है बाइद वह इस phone में कोई SD card expansion नहीं है सिर्फ dual sims का option है या पिर आप इसमें eSIM इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन I don't think यह SD card expansion कोई तबड़ा issue है क्योंकि इस phone में आदा terabyte की storage है अब यह Snapdragon 8 Gen 3 इस वक्त Android की दुनिया का सबसे powerful processor है इसकी performance top notch है हमारे अंटूटू टेस्ट में इस chip ने 16,00,000 का score मारा और 4 nanometer के fabrication process की वज़ा से यहां इसकी efficiency भी बहुती जबरदस्त है फिर इस phone में Xiaomi की Ice Loop cooling technology डाली गई है ताके intensive apps और heavy games खेलते हुए यह phone ज्यादा गरम ना हो यह phone आपकी सारी heavy apps आराम से handle करेगा और अगर आप एक gamer है और PUBG ज्यादा खेलते हैं तो PUBG इस phone पे Ultra HD settings के साथ मखन चलेगी यह यह बात भी जहन में रखें कि display का touch sampling rate 240 hertz है जो कि gaming experience को और भी बहतर बनाएगा और सिर्फ इतना ही नहीं बलके आप इस phone पे 120 fps वाली games भी खेल सकते हैं और क्योंकि यह एक Snapdragon chip है तो यह compatibility के भी ज्यादा issues नहीं होने वाले अब अगर बात करें इस पूरे experience को power करने की तो Xiaomi 14 में हमें 4610 mp की battery मिलती है जो कि ज्यादा बड़ी तो नहीं है लेकिन इसके साथ है 90 watts की hyper charge जिसका मतलब है कि यह phone बकॉल Xiaomi 31 मिनिट में empty से पूरा charge हो जाता है जो कि यकीन बहुती तेज स्पीड है बट there's more यह phone 50 watts की wireless charging भी support करता है उसका charging pad आपको अलग से खरीदना होगा I don't know पाकिसान में मिलेगा के नहीं but the feature is there और इस phone में 10 watts की reverse wireless charging भी है आपके birds वगेरा charge करने के लिए है अब जातक बात है battery life की तो जाहिर सी बात है 4610 million power की battery के साथ इतना bright display और इतना powerful processor आप इस phone से कोई बहुत ज्यादा अची battery life नहीं expect कर सकते है लेकिन याद रखें कि यह एक छोटा और compact phone है और इसे छोटे phones में battery की size पे limitations होती है आप बहुत बड़ी battery नहीं कर सकते है फिर भी full battery के साथ मेरे खियाद में ज्यादा तर लोगों का इस phone के साथ एक दिन तो निकल जाना चाहिए अगर नहीं निकल रहा तो पर 90 watts की hyper charge के साथ आप इसको बहुत ही तेज़ चार्ज कर सकते है और दोस्तों अब हम बात करेंगे इस phone के interface की और यहां भी थोड़ी सी special बात है क्योंके Xiaomi 14 is the first phone जिसके अंदर Android 14 पे Xiaomi की brand new hyper OS लगी हुई है जिसे apparently Xiaomi को 2017 से develop कर रहे थे यह OS बेसिकली IoT और smart devices के लिए एक ecosystem के तोर पे develop किया गया है है यह भी Android based और कुछ हद तक MIUI जैसा ही दिखता है लेकिन Xiaomi ने इसमें कुछ interesting नए features डाले हैं इन में से सबसे main feature है कि अब आप home screen को ज्यादा customize करके save कर सकते हैं और फिर different home screens के बीच में switch भी कर सकते हैं आप गैस कर सकते हैं कि Xiaomi ने यह inspiration कहां से ली है और भी काफी सारे changes है under the hood लेकिन पहली नजर में तो मुझे यह Hyper OS काफी light और snappy महसूस हो रहा है और जहां बात हो रही है interface experience की तो वहां haptic feedback की बात कर लेते हैं तो जब आप Xiaomi 14 की screen पर कहीं भी click करेंगे यह से interact करेंगे तो आपको अपने कलाई में बहुती नर्मो मुलाइम किसम की clicks महसूस होंगी जो के normally हम ज़्यादा महेंगे phones में देखते हैं तो दोस्तों यह Xiaomi 14 एक बहुती compact और छोटे से package में बहुत सारे features pack कर रहा है और features की हब तक मुझे इस phone से कोई बड़ी complaints तो नहीं है सिर्फ दो चीज़ें हैं एक तो यह कि मैं prefer करता अगर यहां back पे Gorilla Glass Victus की protection दी जाती और दूसरी चीज़ है battery size मैं prefer करता अगर इस phone में थोड़ी बड़ी battery दी जाती लेकिन I can understand कि यह compact और छोटा phone है तो battery size पर limitations है लेकिन other than that I think this is an awesome phone यह जरूर है कि 3,40,000 के price point पे इस phone को बहुती tough competition कर सामना करना पड़ेगा तो अब देखना यह है कि आप लोगों को Xiaomi 14 कैसा लगा मुझे अपनी राए नीचे comments में जरूर बताएगा चैनल पर नहीं है तो हमें subscribe और follow करें वीडियो पसंद आई हो तो इसे like और share भी कर सकते हैं आखर तक देखने का बहुत शुक्रिया इंचाला आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में अलाहाफिस